दोस्तों शेर, चीता, भालू, हाथी जैसे बड़े जानवर तो आप सभी ने देखे होंगे और इनके बारे में सुना भी होगा लेकिन क्या आपने ऐसे जानवर देखे हैं जिनकी लंबाई और उचाई को इंच में मापच जा सकता है यदि नहीं तो आपको बता दें कि दुनिया में ऐसे जानवर भी हैं जो अपने वास्तविक आकार से बहुत छोटे हैं और जिन्हें अंगूठे या फिर छोटे से ग्लास में भी रखा जा सकता है चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों आज हम आपको ब्रिटन के एक ऐसे गोड़े के बारे में बताने जा रहे हैं जिसकी लंबाई एक कुत्ते के बराबर है इस गोड़े का नाम माइक्रो डेव है जो कि ब्रिटन का सबसे छोटा गोड़ा है इसके लंबाई महज 18 इंच ही है ये गोड़ा नेशनल और इंटरनेशनल रेसिंग में हिस्सा नहीं ले सकता बावजोद इसके लोग इसे दोड़ते हुए देखने के लिए आते हैं माइक्रो डेव की मालकिंग जेन बाल्डविन ने वताया की 40 दिन के इस गोड़े के लंबाई देखकर महरान हूँ जेन के मताबिक ये गोड़ा इस्थानी लोगों के बीच में काफी पॉपुलर हो चुका है इसका जन्म 11 जून को हुआ था जेन कहती है कि ये गोड़ा सबसे चूटा गोड़ा हो लेकिन दुनिया के सबसे चूटे गोड़े का रेकॉरड अमरिका की गोड़ी थमबिलीना के नाम है इसके लंबाई महज 17 इंच ही है दुनिया के सबसे छोटे कुत्ते का खिताब मिली के पास ही है इसकी लंबाई मात्र 9.65 सेंटीमीटर है मिली का कद इतना छोटा होने के कारण इसका नाम गिनीज बुक आफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में लिखा गया है और अब तक ये रिकॉर्ड तूट नहीं पाया है ये एक मादा है और इसकी नस्लत चिहू हुआ है मिली की हाइट 2013 में दर्च की गई थी जिसके बाद उसने दुनिया का सबसे छोटा कुत्ता होने का किताब हासल किया ये इतना चोटा है कि किसी चमच में बैट जाएगा मिली का चोटा कद दुनिया भर में आश्यरे का विशय बना हुआ है इसका वजन मात्र 522 ग्राम है सोच ये कैसा लगेगा जब आप अपनी हथेली पर अपने डॉग को बिठा कर उसे प्यार कर सके यकीन नहीं हो रहा ना कोई बात नहीं जब आप टैबलिट ये स्मार्टफोन के साइज से जरा से बड़े इस डॉगी टॉड़ी को देखेंगे तो यकीन हो जाएगा टॉडी दिखने में बहुत ही चोटा है लेकिन शरारत करने में सबसे आगे है कोग कैन से भी चोटे साइज का ये डॉग चिहू हुआ परिवार का सबसे छोटा सदा से है इसे भी गिनीज बुक आफ वर्ल्ड रिकॉर्ट में शामिल किये जाने का दावेदार माना जा रहा है 12 हफते के इस डॉग का साइज 7 सेंटिमेटर और वजन 300 ग्राम है इसे दुनिया का सबसे छोटा डॉग माना जा रहा है ये इतना छोटा है कि एक हथेली पर आसानी से आ जाए ये टेबल टेनिस के रैकेट के आगे के भाग पर आसानी से आ जाता है इसे गिनीज बुक आफ वर्ड रिकॉर्ड में शामिल होने का दावेदार माना जा रहा है पुलैंड के व्रोकला में इस डॉग की बड़ी बहन भी है ये है छोटा पर इसकी शरारतें अच्छे अच्छो को तका देती है अपने साइस का फाइदा उठा कर ये कहीं भी हुच जाता है सॉफ्ट टॉइस के साथ मिलकर ये उन जैसा ही लगने लगता है और तो और संग्लासेज से खेलना इसे बहुत जादा अच्छा लगता है थोड़ा सा खाता है अपने साइस के अनुरूप इसका खाना भी बहुत कम है इसका फेवरेट फूड अंडा है अंडे को ये बड़े शौक से खाता है अब आप ही बताईए दुनिया में जानवरों की कमी नहीं है मगर आए दिन कोई न कोई अजीब जानवर की प्रजाती देखने को मिल रही है आपको बता दे कि आज हम आपको जिस जानवर को दिखाने जा रहे है वो दुनिया का सबसे छोटा हाथी नहीं है बलकि ये किसी और जानवर का बच्चा है ये जानवर का बच्चा दिखने में एकदम किसी कहानी में सुने हुए सफेद हाथी की तरह है चलिए आपको बताते हैं खिर इसका राज क्या है इस अजीब से दिखने वाले जानवर का और ये जानवर कहां पाया जाता है ये अनुखा जानवर कमबोडिया में पैदा हुआ है आपको बता दें कि हाथी की तरह दिखने वाला ये जानवर पिगलिट यानि की सफेद सूर का बच्चा है इस पिग के बच्चे की नाग एकदम हाथी की तरह है यही नहीं इसके कान भी हाथी के कान की तरह बढ़े और चोड़े है जादा तर लोगों का कहना है कि ये इस कारण हुआ है कि इस जानवर के शरीर का पूरी तरह से विकास नहीं हो पाया दक्षण अमेरिका के पश्यम बेसिन में पाये जाने वाला ये बंदर दुनिया का सबसे छोटा बंदर है ये बंदर जब पैदा होता है तब इसकी लंबाई आपके हाथ की एक उंगली से भी काफी छोटी होती है ये जानवर जादा से जादा 7 इंच तक ही बढ़ते हैं और इनका वजन करीबन 100 ग्राम तक होता है करीब 8 इंच लंबी पूंच वाले ये बंदर दिखने में बेहद सीधे साथ ही दिखाई पढ़ते हैं मगर बता दें कि ये बंदर थोड़ा गुसेल मिजास के हैं और समझदार होते हैं तो दोस्तों आपको इनमें से सबसे छोटा और क्यूट जानवर कौन से लगा हमें नीचे कॉमेंट करके ज़रूर बताएगा और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों और फैमिली के साथ में इसे शेयर करना बिलकुल न भोले हमारे चैनल को सबस्क्राइब करने meet you in another video till that, goodbye